Hello बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। एक बार फिर से आप लोगों का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम लोग क्लास ट्वेल्थ का एक सीरीज़ स्टार्ट किए थे। हम हर वीडियो में बताते हैं, जो बच्चे नए हैं उन लोगों के लिए पहचान हो जाएगा कि आखिर हम लोग इस वीडियो में पढ़ने के वाले हैं और हमारे चैनल का इस मकसद क्या है। जैसा आप लोग ये जानते हैं कि हम लोग क्लास ट्वेल्थ का एक सीरीज़ स्टार्ट किए थे और इस सीरीज़ में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के जितने भी सब्जेक्ट है उन सभी सब्जेक्ट का सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव तैयारी हमारे चैनल पर, जिसका नाम है SR Academy 2M, इस पर कराई जा रही है। तो क्लास ट्वेल्व के जितने भी बच्चे हैं वह सभी हमारे चैनल के साथ बने बने रहिए। और अगर आप लोग में से कोई नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। इससे क्या होगा कि हमारे जो भी अगला वीडियो आएगा वह सभी आप लोगों के पास जल्द से जल्द पहुंच जाएगा। साथ ही साथ जो बच्चे क्लास एट्थ में हैं, एट्थ से लेकर ट्वेल्थ तक, उन सभी लोगों की यानी उन सभी बच्चों की जो तैयारी है हमारे इस चैनल के माध्यम से कराया जाएगा। और जितना भी एग्ज़ाम पर्पस का होगा वो सारी चीज़ें जो इम्पोर्टेंट नोटिस है जो गवर्नमेंट देती है वह सभी चीज़ें जो है हमारे चैनल पर कराया जाएगा। अगर आप लोग इससे पहले वीडियो नहीं देखे होंगे तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में चले जाइए, वहाँ पर क्लास ट्वेल्थ का आपको दो सीरीज़ देखने को मिलेगा, एक ऑब्जेक्टिव सीरीज़ होगा और एक सब्जेक्टिव सीरीज़ होगा। ऑब्जेक्टिव सीरीज़ में क्या है कि आप लोग का अभी तक का कराया गया जितना भी ऑब्जेक्टिव है वह सारा वीडियो वहाँ पे आपको मिल जाएगा और साथ ही साथ सब्जेक्टिव में आप लोग का वहाँ भी सारा वीडियो मिल जाएगा जो अभी तक हम लोग कंप्लीट किए हैं। <clears throat> आप लोग को बता देना चाहते हैं, हम लोग पॉलिटिकल साइंस का ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों सीरीज़ कंप्लीट कर लिया है। साथ ही साथ हिस्ट्री जो है, हिस्ट्री का हम लोग अगला सीरीज़ देख रहे हैं जिसमें से टू मार्क्स का, थ्री मार्क्स का क्वेश्चन करा दिया गया है। अभी जो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं वो आप लोग का फाइव मार्क्स का, और फाइव मार्क्स का ये पार्ट टू है। इससे पहले पार्ट वन जो है आप लोग को वीडियो कराया गया है, आप चैनल पर विजिट करके वहां से देख सकते हैं। एक चीज़ की श्योरिटी रखिएगा कि यहाँ पे जितना भी सवाल आप लोग को कराया जाएगा इससे बाहर आपके एग्जाम में कुछ भी नहीं पूछेगा, इस चीज़ की गारंटी ले रहे हैं हमारे चैनल में। हमारा चैनल एकदम साफ शब्दों में कह रहा है कि अगर कोई भी सवाल यहाँ कराया गया, अगर वो सवाल एग्जाम में नहीं आता है तो आप आकर कमेंट करके बता सकते हैं कि सर आप जो बोले थे वो कमेंट, यानी कि आप कमेंट कर बताइएगा कि वो एग्जाम में नहीं आया था। लेकिन हमारा श्योरिटी है कि यही सब क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। अगर आप लोग पॉलिटिकल साइंस का देखे होंगे तो उसमें दस वीडियो अपलोड किया गया है जिसमें टू मार्क्स, थ्री मार्क्स और फाइव मार्क्स का सारा वीडियो अपलोडेबल है। साथ ही साथ हम लोग हिस्ट्री का जो देख रहे हैं, हिस्ट्री का टू मार्क्स का क्वेश्चन भी अपलोड किया जा चुका है, थ्री मार्क्स का भी क्वेश्चन अपलोड किया जा चुका है। अभी हम लोग फाइव मार्क्स का क्वेश्चन देख रहे हैं। और आप लोग जानते होंगे कि इस बार जो दो हज़ार पच्चीस में एग्ज़ाम होने वाला है <clears throat> इसमें आप लोग का दो मार्क्स का, तीन मार्क्स का और पाँच मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा।
तो चलिए समय ना बिताते हुए हम लोग जल्दी से स्टार्ट करते हैं। फिर से बता देते हैं, ये हमारे चैनल का नाम है SR Academy 2M। आज हम लोग हिस्ट्री का देखने वाले हैं। हिस्ट्री का सेट टू होगा और ये सेट टू कैसा होगा, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का, यानी कि फाइव मार्क्स का जो क्वेश्चन होगा उसको हम लोग आज देखने वाले हैं। इसका पहले फाइव मार्क्स का जो पहला वीडियो है वो अपलोड किया जा चुका है, आप चैनल पर विजिट करके वहाँ से देख सकते हैं। आज हम लोग जो है पार्ट टू को डिस्कस करेंगे। पहला वीडियो में हम लोगों ने दस क्वेश्चन को डिस्कस किया था और आज के भी वीडियो में जो है हम लोग दस क्वेश्चन को डिस्कशन करेंगे। <clears throat> यहाँ जितना सवाल कराया जाएगा वो सीधा एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो चलिए कंप्लीट करते हैं। पहला सवाल पर आते हैं। पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है कि भारत छोड़ो आंदोलन का वर्णन करें, यानी कि भारत छोड़ो आंदोलन का वर्णन करना है, बताना है कि भारत छोड़ो आंदोलन जो है क्या था, किस तरह से हुआ। आंसर देखिएगा, भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को हुई थी। यह आंदोलन गांधी जी ने शुरू किया था और गांधी जी ने अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के मुंबई अधिवेशन में शुरू किया था, है ना। ये जो आंदोलन है भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू किया गया था? आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस में शुरू हुआ था। कब हुआ था? अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी में हुआ था और ये मुंबई में हुआ था। किसने किया था? महात्मा गांधी ने किया था। अब इस आंदोलन में कुछ कुछ महत्वपूर्ण बातें थी, जैसे कि पहला, इस आंदोलन का मकसद था भारत से ब्रिटेन सरकार को हटाना। दूसरा मकसद क्या था कि इसमें एक नारा दिया गया था, करो या मरो का नारा दिया गया था। तीसरा पॉइंट की बात करते हैं तो इस आंदोलन के तहत भारत में तुरंत ब्रिटिश सरकार को खात्मा करके युद्ध के बाद एक अस्थायी सरकार बनाना और आज़ादी आज़ाद भारत के लिए घोषणा करने की मांग की गई थी। अगला पॉइंट पे आते हैं, इस आंदोलन के दौरान हिंसक झड़पों हुई और कई कांग्रेस नेताओं को गिरफ्तार भी किया गया था। अगला पॉइंट पे देखते हैं, इस आंदोलन के दौरान संयुक्त प्रांत बिहार, उत्तर पश्चिम सीमांत और बंगाल के कुछ हिस्सों पर पायलटों ने पायलटों ने क्या किया था कि बम बारूद और गोला बारूद भी किया गया था, मैंने कि हथियारों का इस्तेमाल किया गया था इसके विरोध में। आगे आते हैं, इस आंदोलन में क्या हुआ, हजारों लोगों की मौत हो चुकी थी। अगला पॉइंट यानी सेवन्थ नंबर में पॉइंट है, इस आंदोलन में गिरफ्तार किए गए ज़्यादातर लोगों को दूसरे विश्व युद्ध के दौरान कैद कर लिया गया था। लास्ट है कि इसका गांधी जी को सबसे खराब स्वास्थ्य के कारण छः मई उन्नीस सौ चालीस को निराह कर दिया गया था, यानी कि उन्हें इस जगह से हटा दिया गया था। तो देखिए यहाँ पे हम जो लिखवाए हैं आप लोगों को जो है आठ पॉइंट लिखवाए हैं और आप लोग को जैसे हम शुरुआत में बोलें कि ये क्वेश्चन जो है पाँच नंबर के आएगा तो आप लोग इसे मिलाकर पाँच पॉइंट बना दीजिएगा, ठीक है। इसको पाँच पॉइंट में ही आपको कंप्लीट करना है, पाँच पॉइंट से ज़्यादा लिखोगे तो एक्स्ट्रा पॉइंट होगा, उसका कोई मतलब नहीं बनने वाला है। तो इसमें से आठ पॉइंट में से आप लोग कोई भी पाँच पॉइंट लिखिएगा, ऊपर का डेफिनेशन तो जरूर लिखिएगा क्योंकि ये सीधा सीधी एक नंबर देता है, और चार पॉइंट इसे बना दीजिए, देखिए छोटा छोटा पॉइंट आप दो पॉइंट मिलाकर एक पॉइंट बना सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में लिखा हुआ है जहांगीर की राजपूत नीति का वर्णन करना है, यानी जहांगीर के बारे में बताना है जिन्होंने राजपूत नीति का बारे में जो किया था उनके बारे में। आंसर देखते हैं, जहांगीर ने अपने पिता अकबर की राजपूत नीति को ही अनुसरण किया था, यानी राजपूत नीति किसने शुरू किया था, अकबर ने शुरू किया था और उसके बेटे जहांगीर ने इसे आगे की ओर बढ़ाया। उन्होंने राजपूतों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध रखा।
और उन्हें मुगल साम्राज्य में शामिल होने की नई नीतियां भी दी थी। अब इसके कुछ मेन मेन पॉइंट है उसको देखते हैं। पहला है विवाह संबंधी। तो राजपूतों ने यानी जहांगीर ने कई राजपूतों, राजपूत कन्याओं से विवाह किया, जिसमें दोनों समुदाय के बीच घनिष्ठ संबंध बनते चले गए। उच्च पद यानी कि जहांगीर ने राजपूतों को जो है उच्च पद और मनसब दिया, मनसब यानी पद होता है। तीसरा पॉइंट में देखते हैं तो सांस्कृतिक आदान प्रदान। जहांगीर ने राजपूत संस्कृति और कला को बढ़ावा दिया और खुद भी राजपूत शैली की कलाओं को रुचि रखते थे। अगला पॉइंट में आते हैं सौहार्दपूर्ण संबंध, यानी कि उनके साथ जो संबंध है काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनाकर रखा हुआ था। ये आप लोग का चार पॉइंट है, ऊपर डेफिनेशन है, तो ये पाँच पॉइंट के लिए क्लियर है। आपको ऐसा ही आंसर लिखना है। अगर आप इस तरह से आंसर लिखते हैं, आप लोग देखिए यहाँ, यहाँ पे रेड पेन का इस्तेमाल किए हैं, लेकिन आप लोग रेड पेन का इस्तेमाल नहीं कीजिएगा। यहाँ पे ब्लू होना चाहिए और ये ब्लैक होना चाहिए, सॉरी ब्लैक और ब्लू, ये जो अंडरलाइन करके लिखवाते हैं डार्केट करके, तो आप डार्क करके क्या कीजिएगा कि ब्लैक पेन का इस्तेमाल कीजिएगा और डैश देने के बाद क्या है आपको ब्लू पेन का इस्तेमाल करना है। ब्लैक और ब्लू दो ही पेन का इस्तेमाल होना चाहिए। हम यहाँ पे हाईलाइटेड करने के लिए आप लोग को रेड इस्तेमाल किए, लेकिन आप लोग रेड मत कीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आते हैं, संविधान सभा के उद्देश्य और कार्य। देखिए दो चीज़ें इसमें पूछा गया है, संविधान सभा का आपको उद्देश्य बताना और कार्य बताना। चलिए पहले बात करते हैं इसके उद्देश्य को लेकर। तो पहला उद्देश्य बात करते हैं तो स्वतंत्र भारत का संविधान, यानी कि पहला उद्देश्य था कि स्वतंत्र भारत का अपना एक संविधान होना चाहिए। ब्रिटिश <clears throat> ब्रिटिश काल से मुक्ति के बाद एक नए संविधान भारत के लिए एक लिखित संविधान का निर्माण किया गया। यानी जैसे ही भारत आज़ाद हो गया तो ये उद्देश्य बन गया कि भारत के लिए एक नया संविधान बनाया जाए। सत्ता का विभाजन, यानी कि जब संविधान बन गया तो उसके शक्तियों का बंटवारा किया गया कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका के बीच में। आगे आते हैं मौलिक अधिकार, यानी कि मौलिक अधिकार भी दिया गया नागरिकों के लिए, नागरिकों के मौलिक अधिकारों को सुरक्षित करना और राज्य के कर्तव्यों का परिभाषित किया गया। राजनीतिक व्यवस्था भी सुधारी गई, साथ ही साथ यह सामाजिक न्याय को भी सुनिश्चित किया गया। तो ये आपका कुछ मेन पॉइंट था। क्या था? उद्देश्य। उद्देश्य में देखिए हम कितना पॉइंट करवाए हैं, एक है यहाँ पे, दो यहाँ पर है आपका, तीन और यहाँ पे है आपका चार। तो चार में से कोई आप दो पॉइंट, सॉरी पांच पॉइंट है इसमें से, तो पांच में से कोई आप दो पॉइंट ही लिखिएगा, बाकी दो या तीन पॉइंट लिखिएगा और बाकी कार्य में कुछ पॉइंट बना दीजिएगा, जिसके कार्य देखिए। संविधान सभा ने बाईस मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रध्वज को अपनाया था, जिसे तिरंगा कहते हैं। संविधान सभा ने क्या किया था कि मई उन्नीस सौ उनचास में ब्रिटिश राष्ट्र, राष्ट्रमंडल में भारत की सदस्यता को मंजूरी दी थी। साथ ही साथ छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को राष्ट्रगान को अपनाया गया था, राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत को अपनाया गया था। और तो साथ ही साथ क्या हुआ था कि पहला राष्ट्रपति जो है किनको चुना गया था, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को पहला राष्ट्रपति चुना गया था। तो ये कुछ कार्य थे, कार्य तो ऐसे बहुत सारे थे, जाहिर सी बात है भारतीय संविधान लिखने में बहुत सारे लोगों ने अपना योगदान दिया, तो इसमें बहुत सारे लोग भी थे। यहाँ पे हम केवल कुछ पॉइंट जो मेन पॉइंट है उन्हें केवल लिखा है। अगला आते हैं क्वेश्चन नंबर आते हैं फोर पे। फोर में है कि भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के प्रावधानों का वर्णन करना है, ठीक है। आंसर देखते हैं। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के कुछ प्रमुख प्रावधान कुछ इस प्रकार है।
पहला आते हैं, तो इस अधिनियम के तहत हुआ क्या था कि भारत में दो स्वतंत्र देशों भारत और पाकिस्तान बढ़ गया। साथ ही साथ इस अधिनियम के तहत भारत और पाकिस्तान को 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ादी मिली थी। इस अधिनियम में क्या कहा गया, ब्रिटिश सरकार ने भारत को छोड़ दिया। और इसके बाद क्या हुआ कि भारत के अंतिम वायसराय जो थे लॉर्ड माउंटबेटन, वो सत्ता से अपना हस्ताक्षर देकर छोड़ दिया था। अगला पॉइंट में आते हैं, इस अधिवेशन के तहत रियासतों पर ब्रिटिश आधिपत्य समाप्त हो गया और इन रियासतों में चुनना था कि वे भारत या पाकिस्तान में से किस शामिल, किसे शामिल होना चाहते हैं। यानी कि जब भारत आज़ाद हुआ तो उस समय बहुत सारी रियासतें थीं, बहुत सारे राजाएं थीं, उन्हें यह स्वतंत्र अधिकार दिया गया कि या तो आप पाकिस्तान चले जाइए या तो आप भारत में रहिए, वो आपका स्वतंत्र अधिकार था। साथ ही साथ इस अधिनियम के बाद क्या हुआ, सीमा आयोजन किया गया और सीमा और राज्यों का निर्धारण भी किया गया था। तो ये आपका अगला सवाल समझ में आया होगा। आगे देखते हैं, कुछ कुछ और भी एक्स्ट्रा पॉइंट लिखवाए हैं, जैसे कि इसमें क्या, इस अधिनियम के तहत जवाहरलाल नेहरू को भारत का पहला प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया था और इसी अधिवेशन के तहत मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान के गवर्नर जनरल बने और लियाकत अली खान इसके पहले प्रधानमंत्री बने। कभी कभी ये सवाल पूछता है भारत पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल कौन थे और साथ ही साथ पहले प्रधानमंत्री कौन थे। तो ये दोनों पॉइंट में लिखे हैं, आप चाहो तो इसको लिखो या आप इसे छोड़ सकते हैं, आप पर डिपेंड करता है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आते हैं, संविधान निर्माण में प्रारूप कमेटी के बारे में बताना है, प्रारूप कमेटी की भूमिका बताना है। तो प्रारूप कमेटी के अध्यक्ष कौन थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। चलिए आंसर देखते हैं। तो इसकी भूमिका कुछ निम्नलिखित प्रकार से थी। पहला पॉइंट में आते हैं, संविधान सभा ने सोलह सॉरी सोलह नहीं छह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान निर्माण की समिति का गठन किया था, जिसे ड्राफ्ट कमेटी भी कहा जाता है। इसके जो समिति के अध्यक्ष थे कौन थे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, है ना। प्रारूप कमेटी के अध्यक्ष जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, ठीक है। प्रारूप कमेटी ने संविधान का प्रारूप तैयार किया और इसे सार्वजनिक चर्चा के लिए प्रकाशित किया। अगला पॉइंट में आते हैं, प्रारूप समिति ने संविधान सभा में अधिकांश बहस पर अपना दबदबा बनाकर रखा था। अगला पॉइंट इसमें लिखा है कि संविधान सभा में क्या हुआ था कि एक सौ छियासठ सत्र हुए थे, जिसमें से एक सौ चौदह सत्र में प्रारूप संविधानों पर विचार किया गया था। आगे पॉइंट में आते हैं, संविधान सभा में संविधान के प्रारूप पर चर्चा की गई थी और संशोधन का प्रस्ताव भी रखा गया था। और इसमें हुआ क्या था कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान जो है बनकर पूरी तरह से तैयार हो गया था, जिसे एक दो महीने बाद इसे लागू किया गया था 26 जनवरी 1950 में, ठीक है। आगे तो संविधान सभा में क्या है, एपी पॉइंट बनता है, 286 सदस्य थे। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन पे आते हैं। तो अगला क्वेश्चन में बोला गया है भारत के विभाजन के प्रमुख कारण क्या थे, ठीक है। तो आंसर देखिए, इसके भारत के विभाजन का बहुत सारा ऐसा कारण था, आपको इसमें कोई पाँच पॉइंट ही लिखना है, हम यहाँ पे ज़्यादा पॉइंट लिखे हैं, आपको केवल पाँच पॉइंट लिखना है, ठीक है।
पहला पॉइंट देखिए, पहला है धार्मिक कारण। भारत के विभाजन का सबसे प्रमुख कारण जो है ये एक था धार्मिक कारण। तो देखिए, हिंदू और मुसलमान समुदायों के बीच धार्मिक, सांस्कृतिक और आचरण के अंतर थे, यानी हिंदू अपना धर्म देखता था और मुसलमान जो है अपना धर्म देखता था, जिसके कारण दोनों में क्या है कि सांस्कृतिक अंतर बढ़ता चला गया और इन अंतरों के कारण से क्या हुआ कि दोनों में तनाव जो है बढ़ता चला गया बहुत ज़्यादा और दोनों एकजुट नहीं हो पाए, देश विभाजित हो गया। दूसरा आते हैं ब्रिटिश सरकार की नीतियाँ। ब्रिटिश सरकार ने अलग अलग धर्मों के आधार पर भारतों को बांटने की नई नीति चलाई थी। उन्होंने सामाजिक और राजनीतिक उपायों से समुदायों के बीच विभा-, विभाजन डाल दिया था। तो सरकार जैसा चाहती थी वैसा कर दिया। अखिल भारतीय मुस्लिम लीग, देखिए मुस्लिम लीग जब से बना और ये विभाजन और ज़्यादा बढ़ गया था। मुस्लिम लीग केवल मुसलमानों के लिए था, हिंदुओं के लिए कुछ भी नहीं था। मोहम्मद अली जिन्ना के नेतृत्व में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग ने भारत में मुसलमानों के लिए एक अलग राज्य की मांग की। जिन्ना का मानना था कि हिंदू और मुस्लिम एक ही देश में नहीं रह सकते। तो ये सबसे बड़ी गलती थी। यह गलती ऐसी थी कि भारत को विभाजित कर दिया पूरी तरह से। अमेरिका और पश्चिमी देशों की इच्छा। अमेरिका और दूसरे पश्चिमी देशों ने दुनिया के प्राकृतिक संसाधनों एक अधिकार, एकाधिकार हासिल करने की इच्छा रखी और 1920 के आसपास में अरब प्रायद्वीपीय में तेल की खोज के बाद इस इच्छा और बढ़ गई, मतलब यह जो इच्छा थी और ज़्यादा बढ़ गई। आगे आते हैं, ये अंग्रेजों का षड्यंत्र। तो ये भी सादा शायद जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा था उस समय, शायद नहीं इंपॉर्टेंट ही रहा था, क्योंकि अंग्रेज जो है नहीं चाहते थे कि यहाँ से जाएं, अगर जाएं तो यहाँ पे फूट डाल कर जाएं। तो यहाँ पे हिंदू और मुसलमानों को फूट उन्होंने डाल ही दिया था। तो अंग्रेज सरकार हिंदुओं को यानी कांग्रेस को हिंदू संस्था बताकर मुस्लिम लीग को भड़का रही थी और अंग्रेज प्रशासनों को मुसलमानों के साथ झुकाव था। ठीक है, अगला पॉइंट पे यानी अगला पॉइंट नहीं, अगला क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर है आपका सेवन। तो आशा करते हैं कि आप लोग को ये जो वीडियो है वो पसंद आ रहा होगा और जितना भी सवाल करा रहे हैं किसी भी सवाल पे आप लोगों को कोई कंफ्यूजन नहीं हो रहा होगा। अगर किसी सवाल में आप लोग को कंफ्यूजन होता है कि सर ये सवाल को थोड़ा सा फिर से बता दिया जाए, तो ये तो लाइव क्लासेस तो है नहीं, तो आप लोग कमेंट कर दीजिएगा। अगर कमेंट करते हो तो उसी सवाल को हम अगले वाले वीडियो में उसके बारे में फिर से डिटेल बता देंगे। किसी भी सवाल में कोई प्रॉब्लम होता है या तो अगर आपके पास कोई सवाल है और आप चाहते हैं कि सर उसका जवाब हमको सटीक जवाब चाहिए, तो आप उस सवाल को कमेंट कर दीजिएगा। उस सवाल का आंसर जो है हम लोग अगले वीडियो में उसे अपलोड कर देंगे। जैसे ही आपका सवाल आएगा उसके अगले वीडियो में अपलोड कर दिया जाएगा, जिसे हम लोग डाउटेड क्लासेस के तौर पर नाम दे देंगे, ताकि आपका जो क्लियर हो जाएगा और आप अच्छे से पढ़ाई भी कर सकते हो। आप लोगों के पास माइंड में जितना भी सवाल आता है आप हमें बेशक पूछ सकते हैं, हमें इससे कोई आपत्ति नहीं है। आप कमेंट कीजिएगा तो हमें थोड़ा सा अच्छा लगेगा कि आप लोग का कमेंट आया हुआ है। और वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो आप अपने दोस्तों से शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आप लोग को वीडियो कैसा लग रहा है। और साथ ही साथ आप ये भी कमेंट कीजिएगा कि अगला वीडियो आप लोग को किस सब्जेक्ट पर चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। भारतीय संविधान की प्रमुख विशेषताएं बतानी है।
देखिए, इससे पहले वाला सवाल हम लोग बताना था भारतीय संविधान की जो गुण अवगुण है उसे यहाँ पे गुण बताना यानी विशेषता बताना। तो भारतीय संविधान दुनिया का सबसे लंबा लिखित संविधान है और इसकी एक अनूठी विशेषता है कुछ इस प्रकार से। पहला विशेषता देखिए, सबसे लंबी लिखित संविधान है। यह दुनिया का सबसे लंबा और विस्तृत लिखित संविधान है। दूसरा पॉइंट में देखिए, यहाँ पे डार्क नहीं किए हुए हैं, आप डार्क कर लीजिएगा। यह विभिन्न देशों के संविधानों से प्रेरित है, यानी ये जो संविधान लिया गया है विभिन्न देशों के संविधानों से जुड़ा हुआ है। कठोरता और लचीलापन का मिश्रण है, यहाँ पे ये इतना कठोर है कि इसे बदला नहीं जा सकता और लचीलापन है कि इसे बदला जाता है। यह संशोधन के लिए कठोर भी है और साथ ही साथ कुछ भागों में लचीला भी है, यानी कि इसे बदलना नहीं जा सकता, ये बहुत कठोर है लेकिन कुछ कुछ मामलों में क्या है इसे बदला जाता है। संघात्मक और एकात्मक का मिश्रण या केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों के विभाजन को दर्शाता है। संसदीय शासन प्रणाली भारत में संसदीय शासन प्रणाली को दर्शाती है। अगला है संसदीय प्रभुत्व और न्यायिक सर्वोच्चता का समावेशन। संसद का अधिकतर सर्वोच्च है, यानी कि संसद का अधिकार जो है सर्वोच्च माना जाता है, लेकिन न्यायपालिका की भी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। एकल नागरिकता, यहाँ पे हर एक नागरिक को एक समान अधिकार दिया गया है। मौलिक अधिकार बात करते हैं तो सभी नागरिकों को मौलिक अधिकारों को में भी समानता मिली हुई है। राज्य के नीति निर्देशक जो है वो एक के लिए नहीं बल्कि सभी के लिए होता है, कोई एक नहीं अपना सकता, सबके लिए होता है, ठीक है। ये कुछ मेन पॉइंट होता है जो कि आप लोग को भारत और पाकिस्तान सॉरी भारत में जो संविधान के विशेषताओं को दर्शाती है। और भी विशेषताएं थी, हमने केवल कुछ ही पॉइंट को लिखा है। हम वापस से बोलेंगे कि आप लोग को केवल इसमें से पाँच पॉइंट ही लिखना है। अगला सवाल पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर आते हैं आपका एट में। मुगल काल में अभिजात वर्ग, अभिजातीय वर्ग की विशेषताओं को लिखें। देखिए अभिजात वर्ग की आंसर देखते हैं। मुगल काल में अभिजात वर्ग समाज का एक महत्वपूर्ण हिस्सा था। इसकी जीवन शैली और सामाजिक स्थिति काफ़ी विशिष्ट थी। इसकी कुछ विशेषताएं इस प्रकार से हैं। पहला, शासन के साथ घनिष्ठ संबंध। अभिजात वर्ग जो था शासन के साथ सीधे तौर पर जुड़े हुए थे। वे शासन को सैन्य और प्रशासनिक सेवाएं प्रदान करती थी। दूसरा पॉइंट करते हैं तो जागीरदार। अधिकांश जो अभिजात वर्ग थे वो जमींदार थे। उन्हें शासन द्वारा भूमि दी जाती थी और उनके बदले में उन्हें सेना में सेवा करना पड़ता था। शिक्षित और कुशल जो अभिजात वर्ग के लोग हुआ करते थे वो उच्च शिक्षा प्राप्त करते थे और उन्हें कई तरह से कौशल के निपुण भी हुआ करते थे, जैसे कि युद्ध कला, प्रशासनिक कला और कला क्षेत्र, है ना। शानदार जीवन शैली, अभिजात वर्ग के लोग जो है शानदार जीवन शैली जीते, उन्होंने अच्छी जीवन शैली जीते थे। इसके पास बड़े बड़े महल, बाग और अन्य संपत्तियां भी थी। समाज और उच्च न्यायालय, उच्च स्थान। अभिजात वर्ग जो है समाज में उच्च स्थान रखते थे और उन्हें फैसले का काफ़ी प्रभाव होता था, उन्हें काफ़ी प्रभाव होते थे। तो ये आपका कुछ पॉइंट है, जैसे आप लोग का जो है चार पॉइंट या पाँच पॉइंट लिखवाए हैं। तो पहला पॉइंट आपका हो गया शासन के साथ संबंध उसका था, जागीरदार व्यवस्था थी यानी प्रथा थी, शिक्षित थे, कुशल भी थे, शानदार जीवन शैली थी और समाज के साथ उच्च स्थान था उनका।
ये आपका कुछ मेन पॉइंट है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पर आते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के परिणाम क्या हुआ? देखिए अठारह सौ सत्तावन के क्रांति का कारण क्या था, तत्कालीन कारण क्या था, आधुनिक कारण क्या था, साथ ही साथ उसका क्या परिणाम हुआ, ये इंपॉर्टेंट है, हर बार पूछता है, इस बार भी पूछेगा, एकदम कंफर्म मान के चलिएगा कि पूछेगा, मतलब इंपॉर्टेंट है। तो एक अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जरूर कर लीजिएगा। आंसर देखते हैं, इसके परिणाम पूछा गया है कि अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति हो गई तो इसका क्या क्या परिणाम हुआ था। आंसर देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह भारत के इतिहास में एक महत्वपूर्ण घटना थी जिसमें देश के भविष्य को आकार दिया। इस विद्रोह के बहुत सारे परिणाम दूरगामी परिणाम हुए। पहला आते हैं ब्रिटिश शासन में दबदबा, <clears throat> sorry British शासन में बदलाव। तो विद्रोह के बाद क्या हुआ, ब्रिटिश शासन ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्त हो गया और उसके जगह पर भारत सीधे तौर पर ब्रिटिश ताज का शासन स्थापित हो गया। अगला आते हैं ब्रिटिश नीतियों में बदलाव। विद्रोह के कारण ब्रिटिश सरकार को अपने भारतीय नीतियों में कई बदलाव करने पड़े। उन्होंने भारत के साथ अधिक सौंदर्यपूर्ण नहीं, सौहार्दपूर्ण व्यवहार करने की कोशिश की और कुछ सुधार भी किए थे। भारतीय राष्ट्रीयता का उदय। इस विद्रोह ने भारत में राष्ट्रीयता की भावना को जगाया और स्वतंत्रता संग्राम की नींव रखी। समाज में बदलाव। विद्रोह ने भारतीय समाज में कई बदलाव लाए, धार्मिक और सामाजिक सुधारों की भी मांग उठी। लास्ट पॉइंट है ब्रिटिश सैन्य व्यवस्था में बदलाव। तो देखिए क्या हुआ था, विद्रोह के बाद ब्रिटिश सेना में कई बदलाव किए गए थे। भारतीय सैनिकों की संख्या कम कर दी गई थी और ब्रिटिश सैनिकों की संख्या बढ़ा दी गई थी। ठीक है, तो ये कुछ मेन पॉइंट थे। आज का अंतिम सवाल पे आते हैं और इस सवाल को भी समझते हैं। ये भी सवाल जो काफ़ी इंपॉर्टेंट बनता है कि नमक सत्याग्रह की पृष्ठभूमि क्या थी और इसके उद्देश्य क्या थे। ठीक है ना, तो नमक सत्याग्रह के बारे में आपको इससे पहले वाले वीडियो में हम बताए भी थे, तो अभी हम लोग देखते हैं कि आगे क्या है। इसकी पृष्ठभूमि की बात करते हैं तो ब्रिटिश सरकार ने भारत में नमक के उत्पादन और बिक्री पर एकाधिकार जमा कर रखा हुआ था। उन्होंने नमक पर भारी कर लगाया था जो कि दैनिक जीवन के लिए एक आवश्यक वस्तु थी। इस कर ने भारत के गरीबों को बहुत प्रभावित किया। महात्मा गांधी ने इस एक अधिकार को ब्रिटिश शासन के अत्याचार का प्रतीक माना। उन्होंने महसूस किया कि नमक कर का विरोध करना ब्रिटिश सरकार के खिलाफ एक बड़े पैमाने पर आंदोलन शुरू करने का एक अच्छा तरीका होगा। तो ये इसका पृष्ठभूमि थी, आखिर क्यों शुरू किया गया था। अब इसके उद्देश्य देखते हैं तो इसमें हुआ क्या था कि सबसे पहला नमक कानून को तोड़ा गया था, यानी कि नमक सत्याग्रह का मुख्य उद्देश्य था ब्रिटिश सरकार द्वारा लगाए गए नमक कानून को तोड़ना। दूसरा पॉइंट क्या था, असहयोग आंदोलन का पुनर्जीवित करना। गांधी जी चाहते थे कि नमक सत्याग्रह 1922 में निलंबित हुई असहयोग आंदोलन को पुनर्जीवित कर दिया जाए, इसी चीज़ को लेकर। आगे भारतीयों में राष्ट्रीय भावना जागृत करना, यानी भारत के लोगों में राष्ट्र, राष्ट्र के प्रति समर्पित भावना जागृत करने के लिए इसे शुरू किया गया था। इस आंदोलन के माध्यम से गांधी जी भारतीयों में राष्ट्रीय भावना जागृत करना चाहते थे और उन्हें ब्रिटिश सरकार के खिलाफ एकजुट करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने इसे शुरू किया था। तो ये आप लोग का जो है तीन पॉइंट लिखवाए हैं, आप इसे किस तरह से लिखोगे, आप ये पूरा पॉइंट लिखिएगा क्योंकि दो नंबर यहाँ से मिलेगा और बाकी ये तीन नंबर तीन पॉइंट के लिए मिलेगा, तो ये आपका पाँच नंबर जो है क्लियर हो जाएगा। तो आज हम लोग जो है दस क्वेश्चन को डिस्कस किए हैं और ये दस क्वेश्चन जो है एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ क्या इससे पहले वाले वीडियो में दस क्वेश्चन डिस्कस किए थे, तो कुल मिलाकर जो है बीस क्वेश्चन हुआ। आगे हम लोग कुछ और वीडियो देखेंगे जो आप लोग के chapter by chapter important question होगा वहाँ से हम लोग देख लेंगे। तो आप लोग आगे वीडियो के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए। आप लोग का बेस्ट तैयारी हमारे चैनल पर कराई जाएगी। इसके बाद आप लोग जिस सब्जेक्ट पर कमेंट करोगे उस सब्जेक्ट को हमारे चैनल जो है, हमारा जो टीम है उस पर वर्क करेगी। तो आशा करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। और वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ हमें कमेंट करके बताइए कि आप लोग को हमारा वीडियो कैसा लगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।